दो जिस्म एक जान सिर्फ एक मिथक है। शादी के बाद स्त्री के जिस्म और जिंदगी की हकीकत गुलाबी नहीं होती है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood Dome पर। क्या महिलाएं महज एक जिस्म है? क्या महिलाएं सिर्फ उपभोग की वस्तु है? क्या एक स्त्री की जिंदगी सिर्फ दूसरों के लिए बनी है? क्या औरतों की कोई इच्छा नहीं हो सकती है? क्या महिलाओं के सपने नहीं होते? क्या महिलाओं की जिंदगी उनके हिसाब से नहीं चल सकती है? ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि vidya balan ने इस मुद्दे पर दो शब्द में ही बहुत गंभीर बात कह दी है। हमें लगता है कि कहीं ना कहीं यह बात महिलाओं की ज़िंदगी पर लागू होती है। किसी महिला के ऊपर कम तो किसी महिला के ऊपर अधिक, लेकिन कहीं ना कहीं लागू होती है। इंडियन एक्सप्रेस को दिए एक इंटरव्यू में vidya balan ने कहा है कि शादी के बाद दो जिस्म एक जान सिर्फ एक मिथ है। असल में इसे दो जिस्म आदमी की जान होना चाहिए, क्योंकि हमारी जान तो रहती नहीं है। कई लोगों को तो यह लाइन समझ में भी नहीं आई होगी। लोग जब एक स्त्री की चीख को नहीं समझ पाते तो फिर इस गहराई को क्या समझेंगे? पता नहीं आप इस बात से कितना सहमत हैं या नहीं हैं। तो चलिए इस लाइन को हम कुछ लाइनों में समझने की कोशिश करते हैं। पॉइंट नंबर वन, लड़की पैदा हुई, लोगों ने कहा कोई बात नहीं, घर में लक्ष्मी आई है। यहाँ जो कोई बात नहीं शब्द है, बस यहीं से शुरुआत हो जाती है। वहीं अगर दूसरी संतान भी बेटी हो जाए तो वहाँ बोझ होती है, मानो कि तब लक्ष्मी का रूप बदल गया हो। पॉइंट नंबर टू, होश संभालते ही उसके कानों पर पराया धन और दूसरे घर जाना है जैसी बातें सुनाई देने लगती हैं। उसे समझा दिया जाता है कि घर का काम करना उसके लिए कितना ज़रूरी है। घर में कोई आए तो पानी भी वही लाएगी और चाय भी वही बनाएगी, छोटे भाई बहनों की जिम्मेदारी भी वही निभाएगी, भले ही वहाँ भाई से छोटी ही क्यों ना हो। नंबर थ्री, आजकल लड़कियों को पढ़ाई करने दिया जा रहा है। पढ़ता तो भाई भी है, लेकिन बेटियों को स्कूल भेजकर ऐसा लगता है कि एहसान किया जा रहा हो। शहर से दूर पढ़ने भेज दिया जाए तो साथ में दस कंडीशन अप्लाई कर दी जाती है। नंबर फोर, छोटी थी तो पापा, थोड़ी बड़ी हुई तो भाई, शादी के बाद पति और माँ बनने के बाद बेटे के हिसाब से उसकी ज़िंदगी करवट बदलती रहती है। डायरेक्ट रूप से ना सही, लेकिन इनडायरेक्ट रूप से उसकी कंडीशनिंग होती रहती है। नंबर फाइव, सबसे बड़ी बात, शादी होते ही लड़कियों की ज़िंदगी बदल जाती है। उसके ऊपर अचानक से जिम्मेदारियों का बोझ आ जाता है। एक पल में वहाँ बेटी से बहू बन जाती है। बहू का ओहदा जितना बड़ा होता है, उससे कहीं बड़ी उसकी जिम्मेदारियां होती हैं। बहू मतलब पति की इच्छाओं को पूरा करने वाली, बहू मतलब किसी एक पुकार पर दौड़कर उसके पास पहुंचने वाली, बहू मतलब चलता फिरता वहां मशीन जो हर डिमांड पूरा कर सके। नंबर सिक्स, शादी के बाद एक लड़की को अपना सब कुछ भूलकर ससुराल के हिसाब से ढलना होता है। चाहे वहाँ पहनावा हो, उसके पसंद का खाना हो, वहाँ पति, सास ससुर, देवर ननद, भतीजे भतीजी, भांजे भांजी, दादी सास, नानी सास, बुआ फूफा, चाचा चाची, बड़े पापा मम्मी, पड़ोसी, मोहल्ले वाले, दूर के रिश्तेदार, महीने का खर्च, घर की सफाई, रसोई, राशन, शादी न्योता, हिसाब, बिजली, गैस बिल, बर्थडे रिमाइंडर में कहीं गुमसी हो जाती है। नंबर सात, जब वहाँ माँ बन जाती है तो यहाँ मान लिया जाता है कि अब उसकी अपनी कोई ज़िंदगी नहीं है, उसका सब कुछ अब पति और बच्चे के इर्द गिर्द ही घूमता रहेगा, उनकी अब कोई दुनिया नहीं बची है। पति और बच्चे की दुनिया ही अब उस महिला की दुनिया है। वहाँ बस अब दूसरों के लिए करती रहे, भागती रहे, वहाँ सबके बारे में सोचे, लेकिन अपने बारे में सोचने पर उसके ऊपर दोष मढ़ दिया जाता है। ओवरऑल कहने का मतलब यहाँ है कि वहाँ अपनी ज़िंदगी अपनों के नाम इस कदर कर देती है कि उसका अपना कुछ बचता ही नहीं है। पति भी काम करते हैं लेकिन इतना नहीं करते जितना वहाँ महिला करती है। तो फिर दो जिस्म एक जान कैसे हुए? दो जिस्म तो दोनों के ही रहते हैं ना, लेकिन ऐसा लगता है कि जान सिर्फ पति की बचती है। वहाँ महिला तो संसार में इतना गुम हो जाती है कि लगता ही नहीं कि वह अपने लिए जी रही है, जैसे वहाँ बेजान हो और सिर्फ उसका जिस्म ही बचा हो। तो दोस्तों आपकी जो भी हो रहा है कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।